Good morning student, welcome to online class Shantikunj girls inter college. बच्चों, आज चैप्टर टेन सामान्य संक्रामक रोग, इस चैप्टर को ओपन कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सब पहला है आपका संक्रामक रोग। संक्रामक रोग क्या है? रोग व्यक्ति के स्वास्थ्य की असामान्य स्थिति है। इस अवस्था में व्यक्ति की शारीरिक गतिविधियाँ सामान्य रूप से संचालित नहीं हो पाती हैं। व्यक्ति किसी न किसी प्रकार के कष्ट अथवा परेशानी का शिकार हो जाता है। गंभीर रोगों की स्थिति में समय पर समुचित उपचार न हो जाने पर संबंधित व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। कभी-कभी हम देखते हैं कि शरीर के किसी अंग द्वारा अपना जो है <coughs> काम जो है निर्धारित यानी कि सुचारू रूप से ना कर पाने की स्थिति से व्यक्ति जो है वह रोगग्रस्त हो जाता है। जैसे कि अगर हम कहें कि गुर्दे, जिस तरीके के गुर्दे जो हैं हमारे काम करते हैं और वह गुर्दे किसी वजह से अगर उनमें कोई प्रॉब्लम हो जाती है, उनका जो विसर्जन कार्य है वह बंद हो जाता है, तो वह गंभीर रोग की स्थिति उत्पन्न कर देते हैं। कभी-कभी किसी भी व्यक्ति में आपने देखा होगा किसी पोषक तत्व की कमी हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, ऐसी स्थिति में व्यक्ति जो है वो रोगग्रस्त हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल विटामिन सी की कमी से जैसे कि स्कर्वी नामक रोग होता है। बच्चों इसमें जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आप लोग अंडरलाइन करते जाएंगे, ठीक है। तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। इन रोगों के अतिरिक्त कुछ अन्य रोग भी हमारे व्यक्ति के गंभीर रूप से प्रभावित करते हैं। ये रोग कुछ बैक्टीरिया अथवा रोगाणुओं के शरीर में प्रवेश कर जाने के परिणाम स्वरूप हुआ करते हैं। इन रोगों को स्वास्थ्य विज्ञान में क्या कहते हैं, संक्रामक रोग यानी कि छूत का रोग कहते हैं। इस रोग में क्या होता है, व्यक्ति दूसरे व्यक्ति या फिर किसी व्यक्ति के जब संपर्क में आता है तो वह इसको भी ये रोग शीघ्रता से लग जाता है। अनेक प्राणियों को भी ये रोगग्रस्त बना देता है। रोगाणु जो होते हैं वो अति सूक्ष्म यानी कि अति छोटे होते हैं और असंख्य प्रकार के होते हैं। इनमें भिन्न भिन्न प्रकार को उत्पन्न करने वाली भिन्न भिन्न प्रकार की जो है बीमारियां होती हैं, जो कि जीवाणुओं के माध्यम से संक्रमित होने वाले मुख्य संक्रामक रोग कौन-कौन से हैं बच्चों, जैसे कि आपका चेचक है, छोटी माता, खसरा, कुकुर खांसी, टेटनस, मियादी बुखार, पेचिश और आपका हैजा, अतिसार, मलेरिया आदि। अब ये सारे जो हैं आपके संक्रामक रोग हैं और ये रोगाणु और जीवाणु शरीर में प्रवेश करने के बाद रोगाणु या जीवाणु जो है स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में किस प्रकार से प्रवेश करते हैं। अब जैसे कि सबसे पहले इनके कुछ चार प्रमुख कारण बताए गए हैं। सबसे पहला है आपका जल एवं आहार के माध्यम से।
विभिन्न संक्रामक रोगों के रोगाणु जो हैं व्यक्ति के शरीर में जल एवं आहार के माध्यम से प्रवेश करते हैं। <coughs> सॉरी, प्रत्येक व्यक्ति नियमित रूप से जल एवं आहार ग्रहण करता है। यदि पर्यावरण में किसी रोग के रोगाणु अधिक संख्या में हो तो वह जल हम जल में जो है व्याप्त हो जाते हैं और आहार तथा जल में पहुंचकर ये रोगाणु अनुकूल परिस्थितियाँ पाकर तेज़ी से बढ़ जाते हैं और इस प्रकार से रोगाणु युक्त अगर हम वही खाना खाएंगे तो वह व्यक्ति ग्रहण करता है जो कि रोगाणु व्यक्ति के शरीर में पहुंच जाते हैं और संबंधित रोग का संक्रमण जल एवं आहार माध्यम से हो जाता है। जैसे कि अब जल के द्वारा जो है कौन से रोग होते हैं, हैजा है, टाइफाइड है, अतिसार, पेचिश आदि रोगों का संक्रमण जो है मुख्य रूप से जल एवं आहार के माध्यम से होता है। दूसरा कारण क्या है भाई, वायु के माध्यम से। वायु के माध्यम से कैसे होता है कि प्रत्येक जीवित प्राणी जो है निरंतर वायु का सेवन करता है। यदि वायु में किसी रोग के रोगाणु अधिक संख्या में व्याप्त हैं तो वह हमारी श्वसन द्वारा, श्वसन द्वारा यानी कि जब हम सांस लेते हैं तो सांस लेने के थ्रू वायु को ग्रहण करते हैं और व्यक्ति के शरीर में संबंधित रोग जो है रोगाणु प्रवेश कर जाते हैं। व्यक्ति कैसा हो जाता है, व्यक्ति रोगग्रस्त हो जाता है। इसके बाद जब भी कोई रोगग्रस्त व्यक्ति खांसता है, छींकता है या फिर श्वसन क्रिया करता है यानी कि सांस छोड़ता है, तब क्या होता है, तब वायुमंडल में इन क्रियाओं द्वारा जो रोग के रोगाणु होते हैं वह बढ़ने लगते हैं और इस प्रकार से जब हम वही वायु यानी कि दूषित वायु का सेवन करते हैं तो सो आपका जो रोग की व्यक्ति होगा यानी कि जो स्वस्थ व्यक्ति है उसके अंदर वह रोगाणु प्रवेश कर जाएंगे। अब वायु के द्वारा जो संक्रमित रोग होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, वो होते हैं आपके मेन जैसे कि चेचक, छोटी माता, खसरा, तपेदिक, काली खांसी आदि। अब दूसरा कारण क्या है, प्रत्यक्ष संपर्क द्वारा। प्रत्यक्ष यानी कि बिल्कुल आमने सामने, ठीक है, प्रत्यक्ष रूप से संपर्क के द्वारा किस तरीके से होते हैं संक्रामक रोग। कुछ रोगों का संक्रमण जो है संक्रमित व्यक्तियों तथा प्राणियों से प्रत्यक्ष संपर्क के द्वारा होता है। मान लीजिए हम अपनी फ्रेंड से मिलते हैं, परिवार में किसी सदस्य से मिलते हैं या बाहर हम जहाँ कहीं भी जाते हैं किसी से प्रत्यक्ष रूप से मिलते हैं, तो इस प्रक्रिया में अंतर्गत यदि कोई स्वस्थ व्यक्ति है जो किसी संक्रमित व्यक्ति या प्राणी के प्रत्यक्ष संपर्क में आता है तो त्वचा के माध्यम से हम उससे हाथ मिलाते हैं या फिर उसके बिल्कुल पास में ही रहते हैं तो माध्यम से रोग के रोगाणु व्यक्ति के शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। इस प्रक्रिया द्वारा क्या होता है, त्वचा संबंधी विभिन्न रोगों का संक्रमण होता है। प्रत्यक्ष संपर्क द्वारा संक्रमित होने वाले मुख्य रोग हैं आपके जैसे कि खाज, खुजली, कुष्ठ रोग आदि। उसके बाद में आपका रक्त के माध्यम से संक्रामक रोग कैसे होते हैं, रक्त के माध्यम से होने वाले रोग जो हैं वो सीधे रक्त में प्रवेश करते हैं। इसमें रोगाणु विभिन्न प्रकार के जैसे कि मच्छर, कुछ अन्य कीट हमें काटते हैं या डंक चुभाते हैं तो इनसे इन कीटों के मुंह का सीधा संबंध हमारे रक्त के साथ हो जाता है और यदि यही कीट किसी रोगाणु से युक्त हों और इनके मुखांगों या डंक के माध्यम से वे रोगाणु हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं और शरीर को जो है क्या कर देते हैं, संक्रमित कर देते हैं। अब रक्त के माध्यम से होने वाले संक्रामक रोग कौन कौन से होते हैं? मलेरिया, डेंगू, प्लेग, आपका पीत ज्वर या फिर फाइलेरिया आदि। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही है। नेक्स्ट वीडियो हम इससे आगे के बारे में जानेंगे। तब तक आप लोग चैप्टर को लर्न करेंगे। और जैसे मैंने आपको बता रखा है, चैप्टर में से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप जितने ज़्यादा निकाल सकते हो उस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आपको निकालना है और उसको लर्न करना है। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।